Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ सूजी आलू से बनने वाले एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी जिसे आप बहुत ही जल्दबाजी में कहीं सफ़र पे अगर जा रहे हैं तो उसके लिए भी बना के रख सकते हैं, या फिर बच्चों के टिफ़िन बॉक्स के लिए भी आप इसे बना सकते हैं। अगर आपके घर में मेहमान आए तो भी आप इसे बना के सर्व कर सकते हैं। ये नाश्ता बहुत ज़्यादा कुरकुरा चटपटा बनता है। आप इसे अगर बाहर लेके जाएंगे तो दो दिनों तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। तो आइए इसे बनाते हैं। सूजी आलू का नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज का कच्चा आलू लिया है, जिसके छिलके निकाल के मैंने पानी में डाला हुआ है ताकि ये काला ना पड़े। तो यहाँ पे मैं इसे बस ऐसे ही मोटे-मोटे टुकड़ों में कट कर रही हूँ क्योंकि इसे हमें पीस के लेना है। जब भी आप आलू को कट करें तो इसे पानी में डालें, इससे ये काले नहीं पड़ते हैं। और अभी मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के प्याज को भी ऐसे ही मोटे-मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और अभी ले लिया है मैंने एक मिक्सर जार, उसमें इस प्याज को मैंने डाल दिया है। साथ में जो हमने आलू काट के रखा था उसके भी पानी निकाल के मैंने मिक्सर जार में डाल दिया है। साथ में यहाँ पे चार हरी मिर्च ले रही हूँ, तो मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक इंच अदरक के टुकड़े को काट के लिया है, इस तरह से इसे भी जार में डाल दिया है। साथ में तीन लहसुन की कलियाँ ली हैं। अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो इसे स्किप करके भी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। और अभी हम इसे बिना पानी के ग्राइंड कर लेंगे, तो इसे आपको रुक रुक के थोड़ी देर तक ग्राइंड करना है ताकि ये एकदम बारीक पीस जाए, बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहे इसमें। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा पेस्ट रेडी हो चुका है। तो अभी मैंने इसे एक बड़े से बर्तन में निकाल लिया है। तो आप बड़े बर्तन में ही निकालें जिसमें कि आप आटा गूँथ सकें। और अभी हम कुछ और मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड की है, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैं काली मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ, एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड किया है, साथ में एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। और अभी यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है चटपटे स्वाद के लिए आधी छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर। आप चाहें तो आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और अभी मैंने इसमें ऐड किया है आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स। अगर आपके यहाँ है तो डालें, नहीं तो लाल मिर्च पाउडर ही थोड़ा सा बढ़ा दे। साथ में दो बड़े चम्मच मैं ऐड कर रही हूँ सफ़ेद तिल। इससे हमारा नाश्ता टेस्टी तो बनेगा ही, साथ में क्रंची भी बनेगा। साथ में आधी छोटी चम्मच अजवाइन ऐड कर दी है, आधी छोटी चम्मच कलौंजी ऐड की है। नमक स्वाद अनुसार ऐड करें जितना कि हम आटा लेने वाले हैं। तो यहाँ पे देखें इन सब चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड सारी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है। तो इस टाइम पे मैंने लिया है हाफ कप सूजी। तो यहाँ पे मैंने ये बारीक वाली सूजी ली है जिससे कि हमारा जो नाश्ता बनेगा वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उसे मिक्सर जार में थोड़ा सा पीस के ले। तो अभी हम सूजी को अच्छे से इस मसाले के साथ में मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अगर आप मोटी वाली सूजी का इस्तेमाल डायरेक्ट करना चाहते हैं बिना पीसे हुए तो फिर आपको फूलने के लिए दस से बारह मिनट के लिए उसे छोड़ना होगा। तो यहाँ पे देखें मैंने इसे मिक्स कर लिया है और बस इसे ऐसे ही खुला हम छोड़ देंगे।
और यहाँ पे इन सब चीज़ों को रखे हुए मुझे लगभग पाँच से छः मिनट हो चुके थे। तो इस टाइम पे मैंने एक मुट्ठी भर के हरा धनिया लिया है, जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट करके डाला है। हरा धनिया थोड़ा ज़्यादा डालें, इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। साथ में यहाँ पे मैंने लिया है एक कप गेहूँ का आटा। तो थोड़ा थोड़ा आटा डालते हुए हम एक डो रेडी करेंगे। जितना आटा ज़रूरत होगा उतना आप डालते जाएँ। तो यहाँ पे देखें, बस इसे हमें इस तरह से मसल के मिक्स करना है। रोटियों के लिए जैसे हम डो लगाते हैं, उससे हमें इसे थोड़ा सा सख्त रखना है, उससे हमारा जो नाश्ता बनेगा वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा, साथ में वो बहुत देर तक फूला फूला भी रहता है। तो यहाँ पे देखें, मैंने पूरा एक कप आटा डाल दिया है, मतलब आधा कप सूजी और एक कप गेहूँ का आटा डाला है और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और आप देख सकते हैं कि ये सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी है। तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल। इससे हमारा नाश्ता बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। आप चाहें तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इस डो को लगाने के लिए मैंने तेल का इस्तेमाल बाद में किया है। इससे आटे को मसल के गूंथने में आसानी हो जाती है, वो बहुत जल्दी चिकना हो जाता है। तो यहाँ पे इस आटे को आपको मसल के गूंथने में थोड़ा टाइम लग सकता है और आपको अच्छे से ही गूंथना है। तो यहाँ पे देखिए, इसे मैंने तीन से चार मिनट इस तरह से गूंथ लिया है और ये हमारा डो पूरी तरह से रेडी हो चुका है। तो अभी हम इसे ढक के चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही फिर से छोड़ देंगे ताकि आटा हमारा अच्छे से सेट हो जाए। आटे को रखे हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अभी मैंने इसे ओपन किया है और फिर से एक बार हम इसे मसल के मिक्स कर लेंगे। इसे गूंथने के पहले आप हाथों में हल्का सा तेल लगा लें और बस इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारा डो पूरी तरह से रेडी हो चुका है। तो इसे मैंने दो भागों में बांट लिया है और हाथों पे घुमाते हुए इस तरह से मैंने इसे चिकना कर लिया है। और अभी हम इसका शेप निकालेंगे। तो यहाँ पे हमें छोटी-छोटी सी पूरियाँ कट करनी है। इसके लिए मैंने लोई पे हल्का सा सूखा आटा लगा दिया था और चकले पे डाल दिया है। और इसकी हम बड़ी सी रोटी बेलेंगे। तो यहाँ पे जैसे हम नॉर्मल पूरी बेलते हैं बस उतना ही मोटा हमें इसे रखना है। अगर आप थोड़ा मोटा बनाना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे मैंने बेल लिया है और यहाँ पे इसे कट करने के लिए मैंने ले लिया है ये ग्लास। और इस तरह से मैं इसे कट कर रही हूँ। इससे एक साथ बहुत सारी पूरियाँ हमारी बन के आ जाएंगी। आप चाहें तो छोटी-छोटी सी लोइयाँ बना के भी पूरी बेल के तल सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड कि सारी पूरियाँ कट चुकी है। तो जो बाहर का पार्ट है वो मैं इस तरह से निकाल ले रही हूँ और इसे हम फिर से इकट्ठा करके फिर से बड़ी पूरियाँ बेल के कट कर लेंगे। और यहाँ पे आप इस पूरियों को इस तरह से प्लेट में जब रखेंगे तो ये बिल्कुल भी चिपकती नहीं है। आप चाहें तो एक साथ सारा पूरी कट कर ले, उसके बाद आप इसे तलने के लिए ले जाएं। तो यहाँ पे अभी हम इसे करने वाले हैं फ्राई। उसके लिए मैंने तेल डाल दिया था गर्म होने के लिए। तेल को हमें मीडियम गर्म ही करना है और गैस की फ्लेम को भी मीडियम ही रखना है।
और इस तरह से करछी की मदद से पूड़ियों को हल्का सा घुमाते रहें तो थोड़ी देर में ही आप देखेंगे कि पूड़ियाँ तुरंत ही फूल जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए पूड़ियाँ हमारी फूल चुकी हैं। फूलने के बाद भी आप थोड़ी देर इसे ऐसे ही तलने दें, उसके बाद आप इसे पलटें। उसके बाद उलटते पलटते हुए आप इसे थोड़ी देर तक फ्राई करें ताकि ये एकदम करारे हो जाए। जब आप इसे थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे तो ये बहुत टाइम तक सॉफ्ट नहीं होती है, बिल्कुल भी पिचकती नहीं है। तो यहाँ पे पूड़ियाँ तल चुकी थी तो मैंने इसे एक झाड़े में निकाल लिया है और बस इसी तरह से सारी पूड़ियों को हम तल लेंगे। ये नाश्ता इतना ज़्यादा चटपटा करारा बनता है कि मार्केट के समोसे कचौरी भी इसके आगे आपको फीके लगेंगे। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें, साथ में बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब भी कर लें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.